छोटी छोटी बातों को लेकर चिंता करना, हर बात में नेगेटिव हो जाना, ज्यादा वहमों में पड़ना, एंजाइटी होना। हम बात कर रहे हैं depression के बारे में, जो कि एक साइको किलर के जैसे कितनी जनसंख्या को अपनी चपेट में लिए हुए है। इसी विषय पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ अंत तक इस वीडियो से जुड़े रहे व Planet Probe को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों, depression है क्या? depression एक ऐसे नेगेटिव व्यूज होते हैं जिसमें इंसान अपने आप को नाकाबिल समझने लगता है। वो ये सोचता है इस काम को तो मैं कर ही नहीं पाऊंगा, या तो मैं तो इस काम के लायक ही नहीं हूँ, मेरे में तो कोई क्वालिटी ही नहीं है, मेरा तो फ्यूचर भी खराब रहने वाला है और मैं सबकी जिंदगी खराब करूंगा। अपने आप को वे दूसरों पर बोझ समझने लगते हैं। दूसरे लोग मेरी वजह से बहुत शर्मिंदा हो रहे हैं और मैंने दूसरों के लिए कभी अच्छा किया ही नहीं। फिजिकल सिम्टम्स देखें तो एनर्जी डाउन होने लगती है, किसी काम में मन नहीं लगता, किसी भी चीज में कंसंट्रेशन नहीं कर पाते हैं, भूख में और नींद में बदलाव आ जाता है, या तो बहुत अधिक भूख लगने लगती है या बहुत कम भूख लगने लगती है, नींद या तो बहुत अधिक आने लगती है या फिर वह पूरी रात पूरा दिन इधर उधर भटकते रहते हैं। यूं तो चिंता हर नॉर्मल इंसान की लाइफ की रूटीन होती है, लेकिन उसे depression नहीं मान लेना चाहिए। लेकिन अगर यह चिंता बहुत लंबे समय तक चलती है, वह बार बार नेगेटिव थॉट्स आते हैं, तो यह depression है। आपकी सोशल लाइफ में, आपकी प्रोफेशनल लाइफ में एक रुकावट सी आ जाती है। एक ही बात को बार बार रिपीट किए जाना आदि लक्षण अगर किसी में मिल रहे हैं तो यह depression का मरीज है, उसे नजरअंदाज ना करें। आपका कोई परिवार का सदस्य, आपका दोस्त, आपका कोई मित्र, कोई सगा संबंधी, उसे अब आपके साथ की जरूरत है। उसे उसके depression के साथ अकेला ना छोड़ें। depression किसी पेशेंट में जेनेटिकली भी आ सकता है। अगर उसकी फैमिली में किसी को depression रहा है तो पेशेंट इजीली depression में जा सकता है। नंबर 2, यदि उसके किसी सराउंडिंग में उस पेशेंट को कुछ नुकसान हुआ है, उसका कोई अपना उससे दूर हो गया है, या किसी नजदीकी की डेथ हो गई है, या बिजनेस में कोई लॉस हुआ है, या उस पर कोई कर्जा है, तो व्यक्ति depression में आ सकता है। बॉडी में हार्मोनल डिसबैलेंस हो जाते हैं जिससे उसका बॉडी फंक्शन रेगुलेट नहीं हो पाता। यह depression कई बार इतनी हाई रिस्क पर पहुंच जाता है कि पेशेंट के मन में आत्महत्या के विचार आने लगते हैं या कई बार वह आत्महत्या की ओर कदम बढ़ा लेते हैं। तो इन सब रिस्क फैक्टर्स को देखते हुए हेल्पफुल बनिए अपने उन दोस्तों के जो depression में से गुजर रहे हैं। एक्सरसाइज करना, एक हेल्दी रूटीन फॉलो करना अच्छे हार्मोन्स को बॉडी में डेवलप करता है। अच्छे से नींद फॉलो करना, अच्छे लोगों से मिलना, कुछ ऐसे काम करना जिससे मन को खुशी मिले, अच्छी जगहों पर घूमने जाना, ये तो कम depression के मरीजों के लिए हेल्पफुल हो सकता है। लेकिन यदि depression ज्यादा गहरा हो चुका है या पुराना हो चुका है तो इसके लिए हम दो तरह के ट्रीटमेंट्स एडवाइस करेंगे। एक तो पेशेंट सही साइकाट्रिस्ट के पास पहुंच गया तो वह अवश्य ही हेल्पफुल साबित होगा। दूसरा इलाज है काउंसलिंग। एक अच्छे काउंसलर के पास यदि पेशेंट सही टाइम पे पहुंच जाता है व उसे सही काउंसलिंग मिलनी शुरू हो जाती है तो यह बहुत हेल्पफुल साबित होती है। वह उसके मन में आ रहे नेगेटिव थॉट को पॉजिटिव थॉट्स में बदल सकता है, उसे सही ज्ञान दे सकता है, उसके दिमाग में आ रही नेगेटिव थॉट्स को भी पॉजिटिव कर सकता है। अगर आपको depression अभी कम लेवल पर ही है तो घर से किसी अच्छे व समझदार व्यक्ति का असर डिप्रेसिव व्यक्ति के दिमाग पर हो सकता है और यदि यह depression ज्यादा पुराना हो गया है या जड़ तक चला गया है तो आपको एक अच्छे काउंसलर के पास depression वाले व्यक्ति को लेके जाने की जरूरत है। इसके अलावा मेडिटेशन भी depression से निकलने का एक बहुत अच्छा रास्ता है। बहुत से आयुर्वेदिक व योगा केंद्र ऐसे हैं जो रोगी को depression से बाहर निकाल सकते हैं। उनके पास ऐसी ऐसी थेरेपीज हैं जो व्यक्ति को तनाव मुक्त बनाती हैं। तो दोस्तों, depression को शुरू में ही पहचान लें व इसका इलाज जल्द से जल्द शुरू करके इस समस्या से समाधान पाएं। जितनी जल्दी आप इस समस्या को समझ लेंगे उतनी जल्दी इसका इलाज संभव जल्दी हो पाएगा। आशा करते हैं depression पर आपको हमारी यह जानकारी पसंद आई होगी। इस पर हमें आपके कमेंट्स व सुझावों का इंतजार रहेगा। साथ ही हमारे इस चैनल को लाइक, सब्सक्राइब व शेयर करना ना भूलें।